हलो बच्चो लेट सी दिस कोश्चन और हेर दिस कोश्चन से पॉलिटिकल पार्टिस और नेसेसरी कंडिशन फॉर देमोक्रसी एनलाइज दा स्टेटमेंट विद एक्जाम्पल क्वेशन में आपको ना एक स्टेटमेंट दिया हुआ है और उस स्टेटमेंट ये बोलती है कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टिस होती है इनको ये डेमोक्रसी के एक रिक्वाइट शर्थ होती है कंडिशन होती कि अगर पॉलिटिकल पार्टि होंगी तभी डेमोक्रसी रन कर पाएगी ये स्टेटमेंट बोलती है तो आपको इस स्टेटमेंट को एक्जाम्पल के साथ प्रूफ करना है कि कैसे democracy में political party बहुत important है हमारे इस question का key concept है importance of political parties in democracy पहला point है without political parties democracy cannot run या cannot exist अब आपके देश में democracy है तो मैं पूछती हूँ आप से democracy क्यों है तो आप मेरे को बोलेंगे कि मैं हमारे पास पूरा पूरा right है कि हम अपनी government चुन सकते हैं और government चुन सकते हैं असका मतलब यह कि बहुत सारे option होते हैं हमारे पास और option क्यों है क्योंकि बहुत सारी political party हैं अगर political party नहीं होगी आपके पास कोई option नहीं होगा चुनने के लिए तो आपके सरकार कौन चलाएगा देश कैसे चलेगा democracy कैसे exist करेगी नहीं कर पाएगी तो political party के बिना आप democracy की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं next है without political parties no one will be able to make promises to the people and to make law for the country यानि कि बिना political parties के कोई भी व्यक्ति जो है कोई भी political party लोगों से कोई promise नहीं करेगी लोगों कोई promise नहीं करेगी नहीं लोगों के लिए कोई कानून बनेगा तो लोगों का welfareness कैसे होगा political party है तब ही नई-नई policy आ रही है नई-नई programs आ रहे हैं नेतागण आप से आके promise करते हैं अगर वो नहीं होंगे तो इसा कुछ भी नहीं होगा देखो political party जरूरी है सिरफ ruling party नहीं है पलकि opposition party भी बहुत जरूरी है ताकि डेमोक्रसी ठीक से रनकर पाई और आपकी वो ठीक से अपना काम कर पाई तकि रूलिंग उपर नज़र रखती है ताकि वह अपना काम सु कारू तॉर पे कर सके तो पॉलिटिकल पाटी तो बहुत जरूरी है डेमोक्रसी के लिए हैं एक नसेसरी कंडीशन है I hope you understand it well, best of luck